दोस्तों नमस्कार, learning by AP sir YouTube channel में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग बीपीएससी के प्रोजेक्ट डेवलपमेंट ऑफिसर का जो पेपर हुआ उसकी आंसर की का डिस्कशन करेंगे। तो जो अन्य लोग एग्ज़ाम की तैयारी बीपीएससी का जो आगे होने वाला है उसके लिए तो इम्पोर्टेंट है ही, इसके साथ ही यूपीपीसीएस के लिए भी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो में हम करंट अफेयर्स वाला सेक्शन का डिस्कशन करेंगे। 40 क्वेश्चन करंट अफेयर्स के पूछे गए हैं, उनका डिस्कशन इसमें देखने वाले हैं। अब जो लोग इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं वो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि दोबारा इसका पार्ट टू वीडियो कल अपलोड होगा। इसके अलावा जो अन्य वीडियो हैं उसका नोटिफिकेशन आपको समय-समय पर मिलता रहेगा, और साथ ही जो ये वीडियो है इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिएगा। तो इसमें पहला क्वेश्चन जो पूछा गया था कि अर्नब गोस्वामी इज, पहला ऑप्शन था a politician, a TV journalist, an industrialist, an agriculturalist या none of the above, more than one of the above. यानी बिहार पीसीएस में पाँच ऑप्शन आते हैं चार की बजाय, तो इसका आंसर सबको पता है ये क्या थे, ये टीवी जर्नलिस्ट थे अर्नब गोस्वामी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बुक पूछा है who authored the book the Indian way strategy for an uncertain world. ये बुक अन्य एग्जाम के लिए भी इम्पोर्टेंट है, तो इसमें इसका आंसर क्या हो जाएगा, ये बुक का नाम है the Indian way strategy for an uncertain world, इसको याद कर लीजिएगा, अदर एग्जाम में भी पूछी जा सकती है। जो अब विदेश मंत्री हैं एस जयशंकर, उनकी ये बुक लिखी गई है। अगला क्वेश्चन बहत्तर के बाद तिहत्तर पे आते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है कि what is the full form of AYUSH. AYUSH की फुल फॉर्म क्या है, तो आपको पता है ए से आयुर्वेदा, वाई से योगा, यू से यूनानी, एस से सिद्धा और एस से होम्योपैथी, यानी इसका ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन पूछा है कि the ISRO has launched its latest earth observation satellite named P S L V C forty nine intended for application in which field. Hindi में भी आपको बता देते कि इसरो ने P S L V C उनचास को लॉन्च किया, इसका उद्देश्य क्या था, तो इसका उद्देश्य था एग्रीकल्चर, कृषि, फॉरेस्ट्री, वानिकी एंड डिजास्टर मैनेजमेंट सपोर्ट और आपदा प्रबंधन समर्थन को बूस्ट करने के लिए इसे लॉन्च किया गया। तो इसका ऑप्शन पहला वाला हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा है केवल सही ऑप्शन इस समय बता रहे हैं क्योंकि सारे चारों ऑप्शन का डिस्कशन करेंगे तो लंबा वीडियो बन जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा है कि which one of the following is not micro finance institution, निम्नलिखित में से कौन सा सूक्ष्म वित्तीय संस्था नहीं है? तो इन इसका आंसर आपको पता होगा। चार ऑप्शन दिए गए, Bihar development trust, community service trust Tamil Nadu का, सेंटर फॉर डेवलपमेंट बिहार। तो इसका सही आंसर हो जाएगा अटल पेंशन योजना, ये इसके अंतर्गत माइक्रो फाइनेंस का पार्ट नहीं है। अगला क्वेश्चन छिहत्तर नंबर पूछा गया, on which principle the government of India introduced the Vande Mataram scheme. इसे गुजरात सरकार के द्वारा फरवरी 2004 में इसे 9 फरवरी 2004 को शुरू किया गया और ये PPP public private partnership model पे आधारित थी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ये अहमदाबाद से शुरू की गई थी, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप। अगला क्वेश्चन ये भी बुक से पूछा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि the book walking with the comrades, ये यहाँ बुक का नाम दिया गया, किसके द्वारा लिखी गई है? तो इस बुक को अरुंधति राय के द्वारा लिखा गया। अरुंधति राय की जितनी भी बुकें हैं आप सब तैयार कर लीजिएगा, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं। Walking with the comrades is written by Arundhati Roy के द्वारा इसको लिखा गया है। अगला क्वेश्चन है, who is the chairman of fifteenth finance commission. तो ये सबको पता होगा कि 2020-21 से लेकर 2026 तक के लिए कौन सा पंद्रहवां वित्त आयोग का गठन किया गया फाइनेंस कमीशन का, और इसका गठन आर्टिकल 280 के अंतर्गत राष्ट्रपति के द्वारा 5 वर्ष या उसके पहले किया जाता है और इसके अध्यक्ष एन के सिंह को बनाया गया है। डी आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला उन्यासी नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है कि the enforcement the enforcement directorate in enforces which of the following acts, जो प्रवर्तन निदेशालय होता है वो कौन से कानून को लागू करवाता है? तो ये prevention of money laundering act ये 2002 का है, इसको लागू करवाता है। साथ में फेमा, जो पहले फेरा था उसके स्थान पे फेमा 1999 में आया है, इसको भी लागू कराता है। तो इसका आंसर हो जाएगा बोथ, यानी इसका आंसर क्या हो जाएगा ये सी वाला, both P M L A and FEMA foreign exchange management act. और पी एम एल ए के फुल फॉर्म है prevention of money laundering act, तो दोनों को ये लागू कराता है। अगला question, who who is appointed as the chief information commissioner of India after Bimal Bimal Julka. Bimal Julka के स्थान के बाद किसको भारत का चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर यानी सीआईसी को गठन किया गया? तो किसको बनाया गया? यश वर्धन कुमार सिन्हा को बनाया गया था, इसलिए इसका आंसर डी हो जाएगा, यशवर्धन कुमार सिन्हा। और जो सीआईसी है ये कार्मिक मंत्रालय, जिसके साथ सीबीआई सीसी लगा, सब कार्मिक मंत्रालय के अंतर्गत आते हैं, ये ध्यान रखिएगा।
और ये संसद के अधिनियम के अंतर्गत इसे स्थापित किया गया। तो स्टैट्यूटरी बॉडी है, लेकिन यह एक संवैधानिक बॉडी नहीं है। How many Ramsar sites are there in India? तो ये इस समय कितनी है? बयालीस हैं। तो इनमें आंसर कोई नहीं मिल रहा क्योंकि इकतालीस, उनतालीस, सत्ताईस और इसके बाद आपका पैंतालीस, तो इसका आंसर डी ई चला जाएगा। ई ऑप्शन इसका सही आंसर होगा। एट प्रेजेंट कितनी है? बयालीस। सबसे लास्ट वाली लद्दाख की कौन? तसो, तसो मुरा, तसोकार है, तसोकार, तसोकार सबसे लास्ट में इसको बयालीसवीं रामसर साइट के रूप में शामिल किया गया है। अगला क्वेश्चन पूछा, which countries recently signed the basic exchange and cooperation agreement, इसी को कहा जाता है बेका, बेका। सिसमोवा, मीमोवा, जितने भी एग्रीमेंट चर्चा में थे इंडिया और किसके बीच हुए हैं? इंडिया और अमेरिका के बीच हुए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तिरानबे का ए ऑप्शन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा है, पुट सीरियली कमला हैरिस, आपको पता है कमला हैरिस कहाँ की उपराष्ट्रपति हैं? अमेरिका की राष्ट्रपति। उनकी जर्नी क्या थी? तो इन्हें सबसे पहले गवर्नमेंट प्रोसिक्यूटर बनाया गया, उसके बाद लीगल प्रोफेशनल बनाया गया, फिर आपकी सेनेटर बनी है और अभी ये अमेरिका की उपराष्ट्रपति हैं। तो इसका आंसर पहला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला, who developed the harmonised system a six digit identification number, छः अंकों का आइडेंटिफिकेशन कोड किसके द्वारा हार्मोनाइज्ड सिस्टम क्या, क्या को विकसित किया गया है? तो इसको विकसित किया है वर्ल्ड कस्टम ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा इसको विकसित किया गया है। अन्य ऑप्शन भी डिटेल में आप डिस्कस करेंगे तो बहुत लंबा बनेगा। आपका आप, आप ये आ, आपका कर्तव्य बनता है कि डब्ल्यू एच ओ के बारे में जानिए, वर्ल्ड बैंक के बारे में, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, सबको पाँच पाँच लाइनों में इसका स्थापना कब हुई, इसका उद्देश्य क्या था, कितने मेंबर हैं, सबसे लास्ट में कौन शामिल हुआ, भारत मेंबर है कि नहीं, ये सब नोट कर लीजिए, क्वेश्चन आता है। अगला क्वेश्चन आपका पूछा गया है कि मदरसा का मतलब क्या होता है। तो मदरसा का पहला ऑप्शन दिया गया a place where learning and study studying Quran only, जहाँ पर केवल कुरान को सीखा और अध्ययन किया जाता है। A place where learning and studying take place, जहाँ पर केवल सीखा, वह स्थान जहाँ पर सीखा और अध्ययन किया जाता है। A place where learning and studying science only. तो इसका आंसर चूंकि कुरान के अर्थ धार्मिक के साथ साथ गैर धार्मिक सभी प्रकार की शिक्षा दीक्षा इसमें दी जा सकती है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हम ई आंसर इसका सही आंसर होगा। अगला, who has coin, who has joined global investment, एक फर्म है जिसका नाम है कार्लिल, उसका सीनियर एडवाइजर के रूप में किसने ज्वाइन किया यानी बना है? After MD of HDFC bank, जो एचडीएफसी है उसका एमडी था और उसे अभी हाल ही में एक ग्लोबल इन्वेस्टमेंट फर्म है कार्लिल, उसका सीनियर एडवाइजर बनाया गया। तो इसका आंसर हो जाएगा आगे देखिएगा दोस्तों, क्वेश्चन नंबर आपका 97 था, who has joined global investment firm Carlyle. अगला क्वेश्चन इसमें पूछ रहा, who has joined global investment firm Carlyle as senior adviser after returning as H D M D of H D F C bank. तो इसका पहला ऑप्शन सही हो जाएगा आदित्य पुरी। अगला क्वेश्चन पूछ रहा, who is not a source of renewable energy, यानी नवीकरणीय ऊर्जा का कौन सा स्रोत नहीं है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा कौन सा, फासिल फ्यूल, ये आपका नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत नहीं, बाकी सब नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत का ऑप्शन दिया गया। अगला क्वेश्चन पूछ रहा, Joe Biden who is elected as president of USA. Joe Biden जो अमेरिका के राष्ट्रपति बने हैं उन्हें किस किस रूप में जाना जाता है? ये आधुनिक विचारधारा मूल्यों को बढ़ावा देने के लिए जाने जाते हैं, इसी को मॉडर्निस्ट कहा जाता है। अगला, who received 3 million young scientist award 2020 for the potential therapy for Covid, who is Indian origin girl in United States of America. जो इंडियन ओरिजिन भारतीय मूल की गर्ल है और ये अमेरिका में रहती है और इसको ती-, थी-, अ, three M young scientist award 2020 प्रदान किया गया। तो उसका नाम क्या, अनिका चेब्रोलू। अनिका चेब्रोलू को ये अवार्ड दिया गया। अन्य एग्जाम के लिए भी इम्पोर्टेंट है। What is the full form of TRP used in television, TV television? तो टीआरपी की फुल फॉर्म होती है टेलीविजन रेटिंग पॉइंट। इसका डी आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछ रहा, blue moon means, blue, moon का मतलब क्या होता है? फुल मून ये भी होता है ब्लू कलर इन मून। तो इसका आंसर एक से अधिक हो रहा है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ई ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला आंसर, अगला क्वेश्चन पूछ रहा, world women boxing champion bronze medal किसने जीता था? तो ये सिमरन जीत कौर ने जीता था, तो काफ़ी न्यूज में बना था। अगला क्वेश्चन पूछ रहा, Joe Biden ran twice unsuccessfully for USA president. ये यूएसए प्रेसिडेंट की रेस में दो बार ये असफल रहे, वो सन कौन कौन सा था? तो ये सन था 1987 और 2008। इस हिसाब से इसमें कोई ऑप्शन नहीं मैच कर रहा, तो इसका आंसर क्या होना चाहिए, ई आंसर होना चाहिए। अगला question, which wetland in Bihar has been designated as Ramsar site in October 2020, यानी बिहार का ऐसा कौन सा स्थल है जिसे रामसर के रूप में शामिल किया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा कांवरताल।
अगला क्वेश्चन पूछा है, Bhola Paswan Shastri the former chief minister was from which district of Bihar? तो भोला पासवान शास्त्री ये किस जिले से थे? पूर्णिया जिले बिहार से थे। In Bihar RJD candidate Shakti Singh Yadav last election 2020 to JDU candidate Krishna Murari Sharan with just, ये कितने वोटों से हारे थे? ये मात्र 12 वोटों से हारे थे। कितने वोटों से हारे थे? मात्र 12 वोटों से हारे थे। इसका आंसर पहला वाला हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा है कि how many maximum minister according to the law can be appointed to the 243 member. तो आपको पता है कि 15% होता है, तो दो सौ तैंतालीस इंटू पंद्रह बटा सौ करोगे तो इसको निकालोगे तो छत्तीस दशमलव ये छः और नौ आगे समथिंग करके आएगा। अगर इसको हम फुल डिजिट्स मिले तो नंबर छत्तीस बन जाएगा, लेकिन इसका आंसर अगर इसको हम एक को मान लें तो ये सैंतीस भी हो सकता है, क्योंकि पॉइंट के बाद अगर छः से पाँच से ज़्यादा आता तो उसको एक पूरा मान लिया जाता है, तो इसका आंसर सैंतीस भी हो सकता है। और एग्जैक्ट में देखा जाए तो छत्तीस होगा। अब आयोग क्या मानेगा उस पर डिपेंड करेगा कि वो छत्तीस मानता है या सैंतीस, दो में से एक कोई होगा। अगला, according to the centre for monitoring Indian economy data Bihar unemployment rate in October 2020 was, यानी अक्टूबर 2020 की कहाँ की बेरोजगारी दर पूछ रहा, बिहार की पूछ रहा और बिहार की थी नौ दशमलव आठ परसेंट, नौ दशमलव आठ परसेंट था। यही यूपी का पूछता तो यही डे-, डेटा के हिसाब से यूपी का भी ध्यान रखिएगा, तीन दशमलव आठ परसेंट यूपी की बेरोजगारी दर रही है अक्टूबर 2020 में। अगला क्वेश्चन है, Soumitra Chatterjee a Bengali actor was a multi spectrum artist. यहाँ से देखो मल्टी स्पेक्ट्रम लिख दिया है तो इसका मतलब क्या है कि ये पोएट भी थे, एसेइस्ट निबंधकार भी थे, पेंटर चित्रकार भी, तो ऑल ऑफ the above इसका डी आंसर हो जाएगा। According to the figure released by Election Commission, how many voters opted NOTA none of the above in recent election of Bihar? तो बिहार में जो चुनाव हुआ उसमें कितने नोटा, तो ये सत्तर बासठ बावन पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। इतने वोटर्स ने नोटा का प्रयोग किया था। When the armistice was signed between the allied forces and Germany in Patna, तो इनके जर्मनी एलाइड फोर्सेज और जर्मनी के बीच कब ये, आ, एक आर्मिस्टिक साइन की गई थी, तो ये की गई थी उन्नीस सौ ग्यारह नवंबर 1918 को। 11 नवंबर 1918 इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा है, who emerged as nickname as Chanakya of Bihar, तो चाणक्य ऑफ बिहार के रूप में नीतीश कुमार को जाना जाता है। Jitan Ram Manjhi won the election 2020 from Imamganj Gaya Bihar from which political party, तो जीतन राम मांझी की जो पार्टी है उसका नाम है हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा, पहला ऑप्शन इसका हो जाएगा। Who was the deputy chief minister of Bihar state before the election held in 2020, 2020 के चुनाव के पहले कौन था बिहार के यानी डिप्टी सीएम पूछ रहा है तो सुशील कुमार मोदी। सुशील कुमार मोदी और रेणु देवी और तारकिशोर प्रसाद जो ये पहला ऑप्शन दिखा, ये दो लोगों को अभी हाल ही में बिहार का क्या बनाया गया, उप मुख्यमंत्री बनाया गया है। Which dictionary added lockdown as word of year 2020, तो ये 2020 के रूम में जो लॉकडाउन शब्द था इसको ईयर ऑफ द 2020 का शब्द जो किसने अपने डिक्शनरी में ऐड किया, तो कोलिंस इंग्लिश डिक्शनरी ने इसको शामिल किया है। Benjamin Netanyahu is the prime minister, तो ये कहाँ के बेंजामिन नेतन्याहू प्राइम मिनिस्टर हैं, इजराइल के, तो इसका आंसर बी हो जाएगा। The full form of COVID nineteen is, इसका फुल फॉर्म है corona disease, corona virus disease 19, यानी बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा है, preparing for the death is the latest deep thought book of, ये किसकी बुक है, तो अरुण, अरुण ये बुक इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, अरुण शौरी की। तो प्रिपेयरिंग फॉर डेथ ये अरुण शौरी की बुक है। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है, Jnanpith, Jnanpith award is associated with which field, Jnanpith award किसको, किस क्षेत्र में दिया जाता है, लिटरेचर। और जो अभी ज्ञानपीठ अवार्ड दिया गया अक्युतम अच्युतम नंबूदरीपाद को दिया गया है, मलयालम लेखक हैं केरल के। Pradhan Mantri Mudra Yojana provides Mudra loan for which activity, जो प्रधानमंत्री मुद्रा योजना है इसको 2015 में शुरू किया गया था और इसके अंतर्गत किस, जो नॉन एग्रीकल्चर एक्टिविटीज होती हैं उसके अंतर्गत कर्ज उपलब्ध कराया जाता है। इसमें शिशु, किशोर, तरुण, शिशु, किशोर, तरुण तीन कैटेगरी बनाई गई हैं। तो शिशु के अंतर्गत पचास हज़ार का, पचास हज़ार से पाँच लाख किशोर में, पाँच लाख से दस लाख का लोन तरुण के अंतर्गत उपलब्ध कराया जाता है। तो ये चालीस क्वेश्चन करंट अफेयर्स के थे जो हमने डिस्कस किए। तो बाकी सेक्शन पार्ट टू कल आपको उपलब्ध करवाया जाएगा। तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।